Hello friends, DK Sinha this side. Week की समाप्ति हो गई 16 फरवरी 2024। तो अगले वीक की तैयारी करना है, तो इसलिए स्टॉक मार्केट की वीकली एनालिसिस के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Nifty, bank Nifty और fin nifty की। इन तीनों मेजर फ्रंटलाइन इंडेक्स की हम technical analysis करेंगे, प्राइस एक्शन को समझेंगे, support and resistance लेवल को मार्क करेंगे टेक्निकल स्टडीज के आधार पर, जो शायद मार्केट आने वाले वीक में उन्हें रिस्पेक्ट कर सकता है। सबसे पहले दोस्तों आपको एक लेवल के बारे में याद, इस चैनल के ऊपर में पिछले एक महीने में कई बार उस लेवल के बारे में जिक्र किया गया है, क्योंकि वो आइलैंड पैटर्न Nifty 50 में बना था। तो गुड न्यूज ये है कि फाइनली उस लेवल के ऊपर में Nifty ने क्लोजिंग दे दी है पिछले वीक में। क्या आपको वो लेवल याद है? मैंने इतनी बार उस लेवल के बारे में चर्चा की है क्योंकि एक मेजर हडल के रूप में साबित हो रहा था Nifty 50 में। तो क्या आप उस लेवल को इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं? तो मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहे। तो इस वीडियो में ब्रॉडली हम करेंगे क्या, सबसे पहले पिछले वीक के परफॉर्मेंस का आउटलुक लेंगे भारतीय शेयर बाजार का। उसके बाद मार्केट के सेंटिमेंट्स को चेक करेंगे कि क्या सेंटिमेंट्स हैं जो मार्केट को ड्राइव कर, और फिर चलेंगे प्राइस चार्ट के ऊपर में, जहां पे technical analysis के आधार पर Nifty और bank Nifty और fin nifty को समझने की कोशिश करेंगे और अगले वीक में क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है उसकी चर्चा करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को अभी से लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए नोटिफिकेशन के लिए, ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें। चलिए इस चर्चा की शुरुआत करते हैं। तो पहले लास्ट वीक में मार्केट ने कैसा परफॉर्म किया उसका एक आउटलुक लेते हैं। अब Nifty 50 में अगर हम सोचें तो चार इंपॉर्टेंट सेक्टर हैं जिनका वेटेज 70-75% है Nifty 50 में। उन्होंने कैसा परफॉर्म किया है पिछले वीक में? तो फाइनेंशियल्स जो हैं, fin nifty की बात करें तो 1.33% की तेजी के साथ में वीक ऑन वीक बेसिस पे क्लोज हुआ। वहीं IT sector में 2.06% की तेजी देखी गई और एफएमसीजी सेक्टर जो था वो थोड़ा सा डाउन था, 0.65% की गिरावट दर्ज की गई।
Oil and gas sector again एक आउट परफॉर्मिंग सेक्टर साबित हुआ और इसने पिछले वीक में एक उछाल दिखाई 2.71% की। वहीं अगर मिड कैप इंडेक्स की बात करें जो 50 स्टॉक्स का इंडेक्स है, तो उसने रिटर्न दिया 1.41% का पिछले वीक में, और स्मॉल कैप इंडेक्स जो है वो फ्लैट रहा और मार्जिनली डाउन रहा 0.05% से। तो ब्रॉडर मार्केट में बुल्स डोमिनेट कर रहे हैं, इससे ये पता लगता है। अब एक नजर डालते हैं फ्रंटलाइन इंडेक्स पे, तो Nifty 50 ने पिछले वीक में 1.91% का एक रिटर्न दिया है और bank Nifty ने 1.64% का रिटर्न दिया है। इसका तात्पर्य है कि bank Nifty ने मार्जिनली Nifty 50 को आउट परफॉर्म किया है पिछले वीक में। अगर bank Nifty के मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट्स की बात करें तो उनमें प्राइवेट सेक्टर बैंक्स भी हैं एंड पब्लिक सेक्टर बैंक्स भी हैं। तो प्राइवेट सेक्टर बैंक ने पिछले वीक में रिटर्न दिया है 1.43% का, वहीं पब्लिक सेक्टर बैंक ने प्राइवेट सेक्टर बैंक को आउट परफॉर्म किया है और रिटर्न दिया है 2.74% का। तो फ्रंटलाइन इंडेक्स में चारों तरफ हरियाली नजर आई, तो ब्रॉडर मार्केट में बुल्स जो हैं वो डोमिनेट करते हुए नजर आए लास्ट वीक। अब एक नजर डालते हैं कि मार्केट का सेंटिमेंट्स कैसा रहा पिछले वीक। अगर इसके पहले वाले सैटरडे के समय देखें, जब मैंने market mood index को शेयर किया था जो Nifty 50 के प्रति फियर एंड ग्रीड को रिप्रेजेंट करता है, तो वो एक्सट्रीम फियर जोन में था। और उस वीडियो में चर्चा भी की गई थी कि जब मार्केट एक्सट्रीम फियर जोन में जाता है तो ये एक ऑसिलेटर है, तो कहीं ना कहीं यहां पर अब गिरने की संभावना कम है और ऊपर जाने की मार्केट की संभावना बढ़ जाती है। तो इसके पहले वाले सैटरडे में इसकी रीडिंग थी 25.79, तो एक्सट्रीम फियर जोन में था। जब पिछला वीक समाप्त हुआ 16 फरवरी 2024 को, तो market mood index जो था उसकी रीडिंग थी 31.24, तो एक्सट्रीम फियर से फियर जोन में एंटर करता हुआ नजर आ रहा है। तो मार्केट का सेंटिमेंट्स ऑब्वियसली इंप्रूव हुआ है पिछले वीक। तो चलिए अभी स्ट्रेट में चलते हैं प्राइस चार्ट पर और technical analysis की शुरुआत करते हैं। वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा।
Willing to succeed in the stock market? Join DK's Diamond Club channel membership for fundamental and technical analysis. Learn strategies and risk management to stay ahead of the curve. Join now and attend our weekly meetings every Sunday.
तो technical analysis की शुरुआत करते हैं Nifty 50 इंडेक्स से। पहले हम वीकली प्राइस चार्ट को देखेंगे। ये वीकली प्राइस चार्ट है और लास्ट वीक में Nifty 50 की जो क्लोजिंग हुई है वो है 22,040.7। तो 22,000 के ऊपर में फाइनली इसकी क्लोजिंग हुई और इस तरह से ये 1.19% की तेजी के साथ में क्लोज हुआ। बट इंपॉर्टेंट ज्यादा है प्राइस एक्शन को समझना। यहाँ लास्ट वीक की कैंडल को अगर ध्यान से देखें तो एक बुलिश एनगल्फिंग कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, तो ये बहुत सिग्निफिकेंट है। इसके अलावा और हम क्या देख सकते हैं, एक यहाँ पर गैप एग्जिस्ट कर रहा है जो अभी तक Nifty 50 में फिल नहीं हुआ है। क्या ये खतरा हो सकता है? होने को तो मार्केट में कुछ भी हो सकता है दोस्तों, लेकिन फिलहाल ये लेवल जो है गैप का वो EMA 21 और वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज के नीचे है। तो एक पहली संभावना ये है कि इसके फिल होने की संभावना थोड़ी कम नजर आ रही है। इसके अलावा यहां पर देखें तो ये एक रेजिस्टेंस था, तो ये ब्रेक अवे गैप भी है और जब ये गैप बना था तो वॉल्यूम में काफी बड़ी बढ़ोतरी थी, तो इसका मतलब ये ब्रेक अवे गैप है। यूजुअली ब्रेक अवे गैप बहुत जल्दी फिल नहीं होते हैं। अब मैं कुछ ड्राइंग को सुपर इम्पोज करता हूं, इसे ध्यान से देखें तो ये प्राइस का रेजिस्टेंस है, प्राइस का रेजिस्टेंस था, प्राइस का रेजिस्टेंस, प्राइस का रेजिस्टेंस। तो ये राइजिंग ट्रेंड लाइन जो है, जो रेजिस्टेंस के पिवट्स के ज्वाइन करके ड्रॉ की गई है, इसके आधार पर भी ये ब्रेक अवे गैप है। और ये देखिए सपोर्ट है, ये सपोर्ट है और इस राइजिंग वेज का जो यहाँ ब्रेकआउट हुआ तो इसका काफी बड़ा बेस है। तो संभव, संभावित ये है कि Nifty और भी ऊपर जा सकता है। अब पिछले वीक में हमने बात की थी कि ये जो राइजिंग ट्रेंड लाइन है वैसे भी बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और साथ में है कॉन्फ्लुएंस EMA 21, EMA 55 का। तो फिलहाल तो हम अगले वीक की बात कर रहे हैं, तो अगले वीक में मैं इस चार्ट को थोड़ा सा एनलार्ज कर दूं। ये देखिए चार्ट को मैंने एनलार्ज किया, तो आप ध्यान से देखिए यहाँ पर प्राइस एक्शन को। एक लेवल और था जिसकी चर्चा हम बार-बार करते आ रहे थे और वो था 21,832, कि अगर इसके ऊपर में कैंडल क्लोज हो जाती है किसी भी डेली चार्ट में तो एक संभावना बन जाएगी कि जो आइलैंड का लेवल है 21,970 इसके ऊपर में क्लोजिंग हो जाए। और एग्जैक्टली लास्ट वीक में वैसा कुछ हुआ। अब यहां पर आप देखिए ध्यान से प्राइस एक्शन को, तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं कि पिछले कई वीक से इस लेवल के ऊपर में कभी भी Nifty 50 ने क्लोजिंग नहीं दी है। प्राइस ऊपर गई जरूर है बट रिजेक्ट हो गई है। प्राइस ऊपर गई है, रिजेक्ट हो गई है, प्राइस ऊपर गई है, रिजेक्ट हो गई है। इसका तात्पर्य क्या है कि अब ये लेवल जो है एक सिग्निफिकेंट सपोर्ट के रूप में काम करेगा और वो लेवल है 21,929 का और 21,970 आइलैंड पैटर्न का गैप था। तो इसका मतलब हम ब्रॉडली इसको कंक्लूड कर सकते हैं 21,900 से 22,000 का जो लेवल है ये एक डिमांड एरिया के रूप में आने वाले वीक में संभावित हो सकता है। इसके अलावा Nifty 50 का ऑल टाइम हाई क्या है? ऑल टाइम हाई है 22,126.8 जो यहाँ पे प्राइस ने बनाया था, जो प्राइस मासिव अपसाइड शैडो देख सकते हैं, प्राइस रिजेक्ट हुई थी, यहाँ भी रिजेक्ट हुई थी। तो ये एक इमीडिएट रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। क्या ये रेजिस्टेंस बहुत स्ट्रांग है? मुझे ऐसा नहीं लगता है। चलिए उसके लिए डेली चार्ट में चलते हैं। यहाँ डेली चार्ट में देखिए, ये एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल का ब्रेकआउट है। ये प्राइस का रेजिस्टेंस था, प्राइस का रेजिस्टेंस था, प्राइस का रेजिस्टेंस था। यहाँ पे देखिए ये कैंडल एक ऐसी कैंडल थी, ये किस तारीख की कैंडल है? ये है फिफ्टीन फरवरी की कैंडल। ये कैंडल एंटायर डे में मार्केट वोलेटाइल जरूर रहा, लेकिन इसकी ओपनिंग एंड क्लोजिंग जो है इस काउंटर ट्रेंड लाइन के ऊपर में हुई है और ये एक सपोर्ट के रूप में काम कर रहा था। तो एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल का ब्रेकआउट है और क्लोजली इसको स्टडी करें तो यहाँ पर देखिए ये आइलैंड फॉर्मेशन था जिसके ऊपर में ये क्लोजिंग नहीं दे रहा था 21,970, उसके ऊपर में फाइनली क्लोजिंग हुई। तो ये कहीं ना कहीं एक रनअवे गैप है, ये रनअवे गैप है। अगर वॉल्यूम की स्टडी करेंगे तो आपको पता लगेगा कि रनअवे गैप है। अगर आपने गैप्स के ऊपर में ट्यूटोरियल वीडियो नहीं देखा है तो मेरा अनुरोध है आपसे कि आप जीरो टू हीरो के पॉडकास्ट में जाइए और गैप्स के ऊपर में part one and part two video है जिसमें गैप्स को कैसे डिफाइन किया गया है और कैसे हम गैप का पता लगाते हैं और किस प्रकार के गैप हैं जिनकी क्या संभावनाएं होती हैं, ये सारी चीजें डिस्कस की गई हैं। तो ये मेरे नजरों में एक रनअवे गैप है। अब अगर ये रनअवे गैप है तो एक चीज और यहाँ क्लियर हो रही है, ये कप एंड हैंडल पैटर्न है, ये आप देखिए, और ये हैंडल का ब्रेकआउट हो चुका है। तो इसका मतलब ये कप एंड हैंडल पैटर्न के हिसाब से हम Nifty का टारगेट निकाल सकते हैं। अगले वीक में टारगेट अचीव होगा नहीं होगा ये कहना मुश्किल है, लेकिन अगर इसको टारगेट को प्रोजेक्ट करें तो इसका टारगेट 22,680 के आसपास निकल के आता है। ये तो हो गया टारगेट किसके आधार पर? ये हो गया target on the basis of Nifty 50 cup and handle pattern. तो एक तो ये लेवल हो गया, आपको याद रखना है। दूसरा लेवल क्या पॉसिबल है, मैं एक रिट्रेसमेंट एनालिसिस करता हूं। ये देखिए प्रायर इंपल्सिव वेव की अगर रिट्रेसमेंट एनालिसिस करें तो प्राइस कहां पर सपोर्ट लेके बाउंस कर रही है? 61.8% रिट्रेसमेंट लेवल, जो कि एक गोल्डन रेशियो है। इसका मतलब इस इंपल्स का और ये करेक्टिव वेव है, इसके अनुसार अगर हम टारगेट निकालें तो चलिए टारगेट क्या निकल के आता है उसे निकालने की कोशिश करते हैं। तो ये देखिए मैंने इसको टारगेट को प्रोजेक्ट किया तो इसका टारगेट आता है, पहला टारगेट आता है 22,227 और फिर आता है 22,600। तो हम ब्रॉडली क्या बोल सकते हैं, 22,250 से लेकर 22,600 का जो बैंड है ये एक पॉसिबल सप्लाई एरिया है, क्योंकि प्राइस वहां जाने के बाद ओवर एक्सटेंडेड हो जाएगी। इसके अलावा हम और क्या कर सकते हैं, हम एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल के आधार पर टारगेट निकाल सकते हैं। तो देखिए सिमेट्रिकल ट्रायंगल के मैं पहले बेस को मेजर करता हूं। ये मैंने बेस मेजर किया, अब इसे पॉइंट ऑफ ब्रेकआउट से मैं प्रोजेक्ट कर रहा हूं। ये देखिए मैंने ब्रेकआउट किया, यहाँ क्या आ रहा है, अगेन 22,252 आ रहा है और उसके बाद 22,586 आ रहा है। तो ब्रॉडली हम बोल सकते हैं कि 22,250 से लेकर 22,500 600 के जोन तक ये अगले वीक में संभावित मूव हो सकता है Nifty 50 का। डाउन साइड में मैंने सपोर्ट के बारे में ऑलरेडी बोला, एक मेजर सपोर्ट है क्योंकि प्राइस का यहाँ रेजिस्टेंस रहा है, यहाँ रिजेक्शन रहा है, यहाँ रिजेक्शन रहा है, तो 21,800 तो एक मेजर सपोर्ट है। लेकिन एक इंटरवीनिंग और वो भी बहुत सिग्निफिकेंट सपोर्ट है 21,900 से 21,970 का, या उसे राउंड अप कर लें 22,000 का। तो ये आगे आने वाले वीक में ये संभावित मूव हो सकता है। इसके अलावा मोमेंटम इंडिकेटर को देखें तो काफी दिनों के बाद यहाँ देखिए 59 से रिजेक्ट हो गया था आरएसआई, यहाँ 60 के ऊपर में चला गया। जब वीक की समाप्ति हुई तो आरएसआई की रीडिंग डेली चार्ट पर है 60.43। फोर्स इंडेक्स को देखें, शार्प राइज है, इसका मतलब एक्सटेंट ऑफ पार्टिसिपेशन भी नजर आ रहा है मार्केट में और फोर्स इंडेक्स भी बुलिश टेरिटरी पे है। तो चलिए अब बढ़ते हैं bank Nifty के प्राइस चार्ट में। अब हम bank Nifty के वीकली प्राइस चार्ट को देख रहे हैं। bank Nifty की क्लोजिंग कहाँ हुई? 46,384.85 पे, और इस तरह से 1.64% की तेजी के साथ में bank Nifty क्लोज हुआ। अब यहाँ पे प्राइस एक्शन को समझें तो लास्ट वीक की जो कैंडल है ये भी एक बुलिश एनगल्फिंग कैंडल है अगर बॉडी टू बॉडी कंपेयर करें। लेकिन इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर यहाँ पे मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचूं तो ये देखिए ये पॉइंट ऑफ रेजिस्टेंस था और इसके ऊपर में Nifty क्लोज नहीं दे पा रहा था, तो ये एक टिपिकल रीअक्यूमुलेशन फेज था जहां पर bank Nifty इस रेंज में ट्रेड हो रहा था पिछले तीन वीक से, और फाइनली इस रेंज का ब्रेकआउट हुआ है लास्ट वीक में। इसका मतलब यह है कि अगर लास्ट वीक की जो कैंडल का हाई है वो है 46,693.4, इसके ऊपर में अगर इसका फॉलो थ्रू हो गया तो फिर अगला रेजिस्टेंस कहाँ नजर आ रहा है, ये नजर आ रहा है। अब देखिए ये कंसोलिडेशन बैंड है तो इस जोन में इसे रेजिस्टेंस मिलेगा। तो अगर मैं कुछ ड्राइंग को सुपर इम्पोज, इसके अलावा एक चीज और बताना चाहूंगा, यहां पर आप देखिए इसमें गैप था और ये गैप फिल हो चुका है क्योंकि ये गैप ब्रेक, ब्रेक अवे गैप नहीं था। और यहां पर गैप फिल होने के बाद, अ, bank Nifty ने सपोर्ट कहां लिया है, यहां देखिए कंसिस्टेंटली ये पिछले तीन वीक से सपोर्ट ले रहा है EMA 21 पर and volume weighted moving average 21 period पे। इसका मतलब EMA 21 और वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज 21 एक डायनेमिक सपोर्ट के रूप में एक्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। लास्ट वीक में वॉल्यूम भी अच्छा था, ये देखिए वॉल्यूम में बढ़ोतरी हुई है तो एक्सटेंट ऑफ पार्टिसिपेशन भी है। तो अब चलिए कुछ ड्राइंग को मैं सुपर इम्पोज करता हूं। ये देखिए पहले भी मैंने डिस्कस किया था कि ये देखिए सपोर्ट है, सपोर्ट है और यहीं से बाउंस बैक है, अ, bank Nifty का, और ये रेजिस्टेंस है, एक रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस है। तो एक साइक्लिक फिनोमेनन है कि bank Nifty अपर फाइबर से रिजेक्ट होता है और लोअर फाइबर पे सपोर्ट लेता है। तो अब संभावना काफी प्रबल हो गई है कि ये अपर फाइबर की दिशा में आगे बढ़ सकता है। क्या यहां पर हम कुछ रिट्रेसमेंट एनालिसिस कर सकते हैं? तो देखिए ये पिछली, अ, इंपल्सिव वेव का अगर रिट्रेसमेंट एनालिसिस करें तो यहां bank Nifty ने भी गोल्डन रेशियो 61.8% के लेवल को, अ, सपोर्ट लिया और उसके बाद में बाउंस बैक कर रहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है bank Nifty में कि bank Nifty ने अपसाइड यात्रा में अब 38.2% जो रिट्रेसमेंट लेवल है वो एक संभावित रेजिस्टेंस हो सकता था, उसके ऊपर में क्लोजिंग दर्शाई है। ये बहुत सिग्निफिकेंट है और उसके ऊपर में क्लोजिंग दर्शाई है तो अपने आप में वो लेवल एक सपोर्ट के रूप में काम करेगा। अब आगे बढ़ते हैं और डेली प्राइस चार्ट में चलते हैं और प्राइस एक्शन को समझते हैं। मैं पहले ये रिट्रेसमेंट लेवल को रिमूव कर देता हूं ताकि चार्ट क्लटर फ्री हो सके। यहां डेली प्राइस चार्ट को देखिए, बहुत ऑब्वियस तरीके से यहां पे आपको री अक्यूमुलेशन फेज नजर आएगा। प्राइस ये रेंज में थी, यहां पर इस रेंज का ब्रेकआउट हुआ, अब फॉलो थ्रू हो रहा है। ऑल्दो लास्ट ट्रेडिंग सेशन की कैंडल एक स्पिनिंग टॉप है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, ये जो रेजिस्टेंस लेवल था इसके ऊपर में क्लोजिंग जो हुई है इसका फॉलो थ्रू हुआ है। ऑफ कोर्स बेरिश कैंडल है, स्पिनिंग टॉप है, इंडिसाइसिवनेस था मार्केट में। तो प्राइस एक्शन के अनुसार अगर हम यहां देखें तो प्राइस बार-बार कहां से रिजेक्ट हो रही थी, प्राइस बार-बार इस लेवल से रिजेक्ट हो रही थी। आप देखिए इसका ब्रेकआउट हो गया तो ऑब्वियसली 46,000 का लेवल जो है एक संभावित सपोर्ट है। इसके अलावा यहां भी प्राइस में रेजिस्टेंस था, कई बार कैंडल इसके ऊपर में गई, ऊपर में गई, बट क्लोज नहीं हो पाई। तो 46,100 का लेवल, ये दो लेवल जो है एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, अ, 46,000 से 46,100 का बैंड।
और इसी जोन में आप देखिए तो ईएमए 55 का भी इंटरवेंशन है। ऑफ कोर्स ये लेवल एक इंटरमीडिएट सपोर्ट है, बट मेजर सपोर्ट हम देखें तो यहाँ पर, अ, 45,500 पर है, जहाँ पर प्राइस नहीं आ रहा था। और ये लेवल जो है वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज के भी नीचे है, ईएमए 21 के भी नीचे है। तो आने वाले वीक में इंटरमीडिएट सपोर्ट है 46,000 से 46,100 और मेजर सपोर्ट है 45,500 का, जो प्राइस एक्शन के अनुसार हमने अभी निकाला। अब यहाँ पर देखिए एक लेवल है, बहुत इंपॉर्टेंट लेवल। वो लेवल क्या है? 46,893। कोई बता सकता है ये लेवल क्यों इंपॉर्टेंट है? ये लेवल इसीलिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि यहाँ पर अगर प्राइस एक्शन को ध्यान से देखें तो यहाँ पर डबल बॉटम का फॉर्मेशन है और डबल बॉटम का अपेक्स क्या है? यह है 46,893। तो हमें इंतजार क्या रहेगा कि कोई कैंडल 46,893 के ऊपर में क्लोज हो जाए bank Nifty में और उस कैंडल का जो हाई रहेगा उसका फॉलो थ्रू हो जाए, तो फिर इसके ऊपर जाने की संभावना काफी बढ़ जाएगी, क्योंकि ये शॉर्ट टर्म में जो डाउन ट्रेंड में आया था इसके अगेंस्ट में ये डबल बॉटम एक रिवर्सल चार्ट पैटर्न है। Got it? एंड यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पे प्राइस का मल्टीपल सपोर्ट है, तो ऑब्वियसली ये जो जोन है इमीडिएटली 46,893 से 47,000 का जोन, ये एक इमीडिएट इंटरमीडिएट रेजिस्टेंस है। लेकिन अगर इस लेवल का ब्रेकआउट हो जाएगा तो इस डबल बॉटम का टारगेट क्या निकलेगा, ये निकालने की कोशिश करते हैं तो इसका टारगेट फिर निकलता है 48,100 के ऊपर टारगेट निकलता है। तो ऑफ कोर्स उसके पहले स्ट्रेट लाइन में तो प्राइस जाएगी नहीं। प्राइस का हम ब्रॉडली बोल सकते हैं कि ये इंटरमीडिएट रेजिस्टेंस को क्रॉस करना जरूरी है। ये, ये रेजिस्टेंस अगर निकल गया तो फिर 47,500 पे जो रेजिस्टेंस है वो बहुत मेजर रेजिस्टेंस के रूप में काम नहीं करेगा। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं fin Nifty के प्राइस चार्ट में, में। अब हम fin Nifty के वीकली प्राइस चार्ट को रेफर कर रहे हैं और इसकी क्लोजिंग जो हुई है लास्ट वीक में 20,472.75 पे हुई है और इस तरह से ये 1.33% की तेजी के साथ में वीक ऑन वीक बेसिस पे क्लोज हुआ है। यहाँ भी करीब करीब बुलिश एनगल्फिंग कैंडल है और हम यहाँ पे क्या देखते हैं कि प्राइस जो है डिफेंड कर रही है ईएमए 55 को। ये एक कंसोलिडेशन बैंड था जहाँ पे प्राइस बहुत नैरो रेंज में ट्रेड हो रही थी। यहाँ कंसोलिडेशन बैंड था जहाँ प्राइस नैरो रेंज में ट्रेड हो रही थी, तो प्रोबेबली इसको सपोर्ट के रूप में ये एक्ट कर रहा है। यहाँ से एक पॉसिबिलिटी बन रही है कि करेक्शन की समाप्ति हो गई है। अब मैं कुछ ड्राइंग को सुपर इंपोज करता हूँ। इसमें भी हम लोगों ने एक राइजिंग प्राइस चैनल की बात की थी। प्राइस का रेजिस्टेंस, प्राइस का रेजिस्टेंस, प्राइस का रेजिस्टेंस, प्राइस का सपोर्ट, प्राइस का सपोर्ट, और यहीं से ये बाउंस बैक कर रहा है।
तो ये शायद एक साइक्लिक फिनोमेनन है। प्राइस सपोर्ट के पास आती है, लोअर फाइबर पे आती है प्राइस चैनल के, अपर फाइबर पे जाती है, फिर नीचे आती है। तो ये साइक्लिक फिनोमेनन है। तो प्राइस एक्शन को देख के ऐसा लगता है कि अब ये अपर फाइबर की तरफ जाने की तैयारी करेगा fin nifty. साथ में अगर हम रिट्रेसमेंट एनालिसिस करें जो इस बात को कंफर्म करता है, ये देखिए लास्ट इंपल्स का, तो प्राइस ने यहां भी गोल्डन रेशो पे सपोर्ट लिया जो कि कॉन्फ्लुएंस था इस सपोर्ट लाइन का, ट्रेंड लाइन के सपोर्ट का। तो ये डायनेमिक सपोर्ट पे हमें कॉन्फ्लुएंस मिल रहे हैं और साथ में ये जो गैप था ये गैप फिल हो चुका है। ऑल्दो ये ब्रेक अवे गैप था दोस्तों, यहाँ प्राइस का रेजिस्टेंस था, आप देखिए ब्रेक अवे गैप था, लेकिन ऐसा नहीं है कि ब्रेक अवे गैप फिल नहीं होते हैं, फिल होते हैं। अब ये ब्रेक अवे गैप था कि नहीं, fin nifty के प्राइस चार्ट में हमें वॉल्यूम नहीं है तो इसलिए उसको क्लियरली हम डिफाइन भी नहीं कर सकते हैं। अब यहाँ पे फर्दर हम बात करें तो एक लेवल है बहुत इंपॉर्टेंट, और वो लेवल था जहां प्राइस रेजिस्टेंस ले रही थी बार बार, और ये लेवल था 20,535। पिछले वीक में क्लोजिंग इसके ऊपर में नहीं हो पाई है, 20,472.75 पे क्लोजिंग हुई है। तो कहीं ना कहीं इमीडिएट रेजिस्टेंस के पास में है फाइनेंस Nifty. इसके अलावा यहां देखें तो ये रिट्रेसमेंट एनालिसिस हमने की, इसने सपोर्ट तो ले लिया गोल्डन रेशियो पर, लेकिन 38.2% अपसाइड में एक जो रेजिस्टेंस है उसके ऊपर में क्लोज नहीं हुई। और आप देखिए पिछले तीन दिन से प्राइस इस लेवल के ऊपर में क्लोजिंग नहीं दे पा रही है, जो प्राइस एक्शन के अनुसार भी यहाँ रेजिस्टेंस है और 38.2% रिट्रेसमेंट लेवल भी है। तो हम कंक्लूड क्या कर सकते हैं कि एक इमीडिएट रेजिस्टेंस जो है 20,550 पर ये रेजिस्टेंस है और ये 20,472 पे ट्रेड हो रहा है। लेकिन ये लेवल को इसने निकाल लिया तो फिर अगला जो रेजिस्टेंस है वो ये लेवल पर रेजिस्टेंस है जहां एक लार्ज अपर शैडो है और ये लेवल है 20,818। और इसको समझाने के लिए चलते हैं डेली प्राइस चार्ट पे। तो यहाँ डेली प्राइस चार्ट में हम देखें तो यहाँ भी ये शॉर्ट टर्म में डाउन ट्रेंड में आ गया था, ये डबल बॉटम का फॉर्मेशन है और ये इसका अपेक्स है जो मैंने अभी चर्चा की 20,818 का। तो इसके ऊपर में अगर कोई कैंडल क्लोज हो जाती है और उस कैंडल का हाई का फॉलो थ्रू हो जाता है, तब फिर यहाँ पे अपसाइड मूव की संभावना काफी प्रबल हो जाएगी। और फिर उसके बाद हम देखें तो उसका अगला टारगेट जो है फिर आता है 21,200। तो हम बोल सकते हैं आने वाले वीक में कि कुछ लेवल हैं जो एक सप्लाई जोन के रूप में काम करेंगे। अगर ये इमीडिएट रेजिस्टेंस को निकाल भी लिया, जो मैंने बोला 20,550, 560 के आसपास में है, तो इसके बाद ये देखिए यहाँ सपोर्ट है, यहाँ सपोर्ट है, तो 21,000 का लेवल, और इसके बाद अभी हमने देखा कि अगर ब्रेकआउट हो जाता है डबल बॉटम का तो फिर टारगेट पहला आता है 21,200। तो हम कंक्लूड क्या कर सकते हैं कि आने वाले वीक में 21,000 से 21,200 का ये जो बैंड है ये एक रेजिस्टेंस के रूप में या सप्लाई जोन के रूप में एक्ट करने की संभावना है। तो मैं आशा करता हूं कि इस स्टॉक मार्केट के वीकली एनालिसिस के द्वारा आपको पॉसिबल प्राइस एक्शन हमें किस दिशा की ओर इशारा कर रहे हैं उसके बारे में काफी हद तक क्लैरिटी आई। आपके कमेंट्स का हमें कमेंट सेक्शन में इंतजार होगा कि आप क्या सोचते हैं कि अगले वीक में जो लेवल्स हम लोगों ने चर्चा किए हैं क्या मार्केट उन्हें रिस्पेक्ट करेगा। तो देखने के लिए धन्यवाद, फिर मिलेंगे अतिशीघ्र।